फोन नसीन के वागी जाए कोई उपाद नहीं है सुबे का समय था ठंडी का मौसम था आसमान में सुरउ देता निकल नहीं वाले थे चारो तरफ सुरज की हरई हरकी किरने थी बहुस्ते लोग सुबे सुबे ही गंगा नदी में अस्नान कर चुके थे चारो तरफ का माहोल बिल्कुल खुश नमा था और बहुत ही प्यारे प्यारे भक्ती गाने चल रहे थे वहीं दूर मैंने दुरोन एंड सोना को देखा दोनों बहुत ही गहरी सोच में खड़े थे यह सोच रहे थे आखि लोग इतनी ठंडे पानी में नहा कैसे रहे हैं इधर मम्मी और गुंजा दोनों नहाने के बाद गंगा मिया को परनाम किया संकर भवान को परनाम किया और इसके बाद हम लोग चले गए अब देश भिया के टेड़े पे जहां पे हम लोगों ने मिलके वहां पर छोटा सा भंडारा किया वहां लोगों को हमने चाय, हलुआ, छोले इन सब का परसाद बना के सब को दिया हमने और इतना सब करने के बाद हम अपने बड़े भिया के साथ निकल चुके हरीद्वार के उत्राखंड के इलाके में जहां का नजारा आज भी मेरे आख़े के सामने घूम रहा है उत्राखंड के पहारों में लंगूर और बनमानुस भड़े हुए हैं वहां पे हम लोगों ने उनके लिए चने और रोटी ले लिए ताकि हम उन लोगों भी कुछ खिला सके साइड में, साइड में हमने सोचा भी नहीं था जो वहां पे इतने सारे बंदर और इतने सारे लंगूर होगे जो उचल उचल के पहारों के उपर चर जाते हैं वहां का जो रोड था बिल्कुल चलता रोड था वहां पे गारियां आ जा रही थी जिसकी बज़े से हमें डर लग रहा था कहीं किसी के लॉंगूर को या किसी बंदरों को चोट ना लग जाए इसलिए हमने बहुत साफधानी से धीरी धीरी और सरक्य किनारे बंदरों को चने और रोटी देना शुरू कर दिया फोन नचीन के बागी लग कोई उपार नहीं है इस तो बिल्कुल पास में आ गया एक दो काखी गा तो नहीं नखाई इसकी बाद हम लोग बाहर निकले गुंजा ने चोटी सी मार्केट से चोटे-मोटे सामान करी दे सिब जी के चोटे-चोटी यहां पर मूर्तिया थी सिवलिंग के चोटे-चोटे मूर्तिया थी पर गुंजा ने त्रोन के लिए और सोनू के लिए चोटे-चोटे खिलोने और डमरू लिए गाइस वीजियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नहीं है तो सबके लिए सायोनारा बाइबाइब थाइंक्स पर वाचिन दिस रीडियो